वाड़ी पुलिस स्टेशन अंतर्गत खड़गांव रोड स्थित शिवाजी स्मारक पर एक आयसर ट्रक ने वृद्ध को तथा युवक को ठोस मारने से वृद्ध की जगह पर ही मौत हुई तो युवक गंभीर रूप से घायल है।
मिली जानकारी के अनुसार वाड़ी स्थित खड़गांव रोड स्मारक समीप शुक्रवार शाम करीब सात बजे के दौरान एक तेज रफ्तार आयसर क्रमांक एम एच चार ई एल नौ दो नौ पाँच ये लावा से खड़गांव की ओर आ रहा था। शाम को खड़गांव रोड की तरफ हर रोज काफी गर्दी होती है। यही स्पॉट पर हर रोज यातायात भीड़ उमड़ी होती है। कई बार स्थानीय प्रतिनिधियों ने खड़गांव रोड के गंभीर यातायात के बारे में शिकायत भी की है। तेज रफ्तार से आते हुए आयसर लावा की ओर से खड़गांव मार्ग से आया। आयसर की चपेट में टेकड़ी वाड़ी खड़गांव रोड निवासी मृतक कृष्णराव वेंकटराव दड़वी उम्र सत्तर साल की जगह पर ही मौत हुई। ट्रक से लगे मृतक वृद्ध के पैर पर भारी मात्रा में चोट लगी थी। ट्रक सीधा वृद्ध के शरीर से जा गुजरी थी। तो उसी समय उसी ट्रक ने पल्सर 220 क्रमांक एम एच उनपचास एन सात नौ आठ पाँच से सवार गिट्टी खदान निवासी दीपक शाहू उम्र 25 साल ये गंभीर रूप से घायल है। पल्सर चालक बाल बाल बचा है। ट्रक ने पल्सर को आगे से कुचला है। आईसर ट्रक को हाइड्रा की मदद से सुरक्षित वाड़ी थाने में ले जाया गया है। घटना होने के बाद जानकारी मिलते ही एमआईडीसी यातायात विभाग पीआई नरेंद्र वानखेड़े, वाड़ी पीआई राजेश तटकरे, यातायात API Vijay Dhumad, PSI Umesh Borkar, PSI Bhagwat Kalinge, SC Santosh Upadhyay, SC Dinesh Tandulkar, Yogesh Gupta, Chakradhar Bharpat मौके पर पहुंचे। मामले का पंचनामा किया और शव परीक्षण के लिए सरकारी अस्पताल भेजा गया। घायल को उपचार के लिए अस्पताल भेजा गया। आगे की जांच वाड़ी पीआई राजेश तटकरे के मार्गदर्शन में जारी है। आए दिन खड़गांव रोड पर हर रोज यातायात जाम की व्यवस्था होती है। यह कदम पर इंडियन पार्क की पार्किंग नहीं होने से आए दिन शराब पीने आए यातायात कर्मी जाम लगाए बैठते हैं। कई बार स्थानीय प्रशासन, पुलिस विभाग तथा यातायात विभाग को सूचना दी गई, परंतु इस पर विशेष ध्यान नहीं देने से खड़गांव रोड की यातायात व्यवस्था जाम होती है। खड़गांव रोड से शिवाजी स्मारक के आगे सड़क किनारे दोनों बाजू से गड्ढे खोदे गए हैं, जिससे यातायात को काफी समस्या निर्माण हुई। खड़गांव रोड पर हर रोज यातायात जाम होती है। बाढ़ के कारणों से हो या अन्य कारण स्पष्ट नहीं हुई है। इस गड्ढे के कारण सड़क चोटी हुई और यातायात व्यवस्था बिगड़ी है। ये काफी बड़ा है और कार्ड हफ्ते भर से खोदा गया है। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।